सिर्फ 100 रुपए महीना देकर के 1 करोड़ रुपए की कमाई, 500 रुपए महीना देकर के 7 करोड़ रुपए की कमाई, और 1 लाख रुपए आज अगर एक बार में सिर्फ डाल दिया, सिर्फ एक ही बार, तो सर 30 साल बाद 62 लाख रुपए, यानी कि 62 गुने का रिटर्न। सोच के हैरानी लग रही है, लेकिन ये रियल है, फैक्ट है, ये होता है, लोग करते हैं, लोग कर रहे हैं। कैसे, ये सब आज डिटेल में बताने वाला हूं, बच्चों की तरह आसान लैंग्वेज में बताने वाला हूं। बस आपको करना क्या है, पूरी वीडियो देखना ध्यान से। देखो, मिडिल क्लास की ना एक सबसे बड़ी समस्या होती है कि उसको पैसे की जानकारी कभी नहीं दी जाती, पैसे के बारे में कभी मत, कभी नहीं सिखाया जाता। बचपन से ये उसको पैसे से, पैसे के बारे में बात मत करो, पढ़ाई के बारे में ध्यान दो, बस इसी चक्कर में बर्बाद हो जाता है। मिडिल क्लास पूरी जिंदगी बस अपना खाओ कमाओ खाओ कमाओ में रह जाता है और बेचारा कभी कुछ ज्यादा पा नहीं सकता। उसको लगता है कि मैं एफडी में इन्वेस्ट कर रहा हूं, आरडी में इन्वेस्ट कर रहा हूं, लेकिन रियलिटी आज पोल खोल करूंगा उन सबका कि आपका पैसा कैसे डूब रहा होता है, बर्बाद कर रहा होता है। आपको लगता है कि 1 लाख रुपए डाला था मैंने एफडी में, 15 साल बाद मुझे 2 लाख मिल गया, अरे डबल हुआ। अरे डबल नहीं हुआ, वो आधा हो गया आपका पैसा। कैसे बताता हूं, रिटर्न रेट दिखाऊंगा ना, महंगाई दर भी तो कुछ होती है, और आपका रिटर्न रेट और महंगाई का रेट उससे कंपेयर करोगे तब निकलेगा ना। आज सब बताऊंगा, इन्फ्लेशन बताऊंगा, एफडी बताऊंगा, अच्छा पैसा कैसे कमाना है वो भी बताऊंगा, कैसे मोटी कमाई होती है। अब अपना देखो, नौकरी चाकरी करते रहो, लेकिन साथ में थोड़ा सा पैसा इधर थोड़ा सा पैसा इधर डाल करके मोटी कमाई हो जाए तो क्या बुरा है। 1 करोड़ रुपए तक, 1.5 करोड़, 5 करोड़, 7 करोड़, कई लोग रिटायरमेंट फंड ढूंढते हैं, पेंशन का पैसा चाहिए। अरे इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब एक जगह बताऊंगा, उधर से ही जितना कमाना है कमाओ, विद नो रिस्क और लो रिस्क। मिडिल क्लास का फेवरेट होता है ना, नो रिस्क, या तो रिस्क चाहिए नहीं या फिर लो रिस्क, थोड़ा मोड़ा रिस्क। कुछ लोग ना पैसे के मामले में थोड़ी सी जानकारी रख के बड़ा मोटा पैसा छाप लेते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग पैसे के मामले में वो थोड़ी सी जानकारी ना हासिल करके पूरी जिंदगी गरीब रह जाते हैं। सर आज आपकी उम्र कुछ भी हो, 20 साल के हो या 40 साल के हो, आपके लिए वीडियो बड़ा मजेदार साबित होने वाला। आज आप कहोगे, कमेंट में मुझे लिखने वाले हो कि ये वीडियो मुझे पहले क्यों नहीं मिला, आपने पहले क्यों नहीं वीडियो बनाया। तो जरा समझो, सबसे पहले रिटर्न रेट बताता हूं आपको, क्योंकि रिटर्न रेट समझ, समझना जरूरी है। अच्छा, रिटर्न रेट से पहले कुछ एग्जांपल समझाता हूं आपको। 1990 में पेट्रोल मिलता था 10 रुपए लीटर, आज पेट्रोल मिलता है 100 रुपए लीटर। 100 रुपए 2020 में ही हो गया था, हम तो 2023 में है। तो यानी कि 30 साल में दस रुपए और सौ रुपए की औकात बराबर हो गई, हुई ना? क्योंकि दस रुपए में पेट्रोल मिलता था एक लीटर, आज सौ रुपए में मिलता है, तो दोनों की औकात बराबर। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि सौ रुपए की वैल्यू दस गुनी गिर गई तीस साल में, गिर गई ना, क्योंकि पहले वो दस में ही उतना काम हो रहा था, अब उतना ही काम करने के लिए हमको सौ रुपए देना पड़ रहा है। इसी तरीके से घर में भी आप पूछोगे भैया पापा से, दादा दादी से, जितना चावल दाल आटा दस रुपए में आ जाता था, आज सौ में भी ना आ रहा होगा। जितना घर 1960 में, 50 में दस रुपए में घर चल जाया करता था, उसके बाद एक जमाना है सौ में भी चलने लग गया, आज हजार में भी नहीं, आज तो दस हजार में भी चलाना मुश्किल हो गया भैया। हो क्या रहा है? ये महँगाई बढ़ रही है, तो महँगाई बढ़ने का भी दर होगा ना कुछ, ऐसे हवा में तो नहीं बढ़ता। तो महँगाई दर किस हिसाब से बढ़ रहा है, और आप जहाँ इन्वेस्ट करते हो या फिर और प्रॉपर्टी में, गोल्ड में कहीं भी इन्वेस्ट करते हो, उसके बढ़ने का दर क्या है। अगर आप दर कैलकुलेट करना समझ गए तो आपको समझ में आएगा आपका पैसा बढ़ा कि घट के मिला। देखो पैसा अगर आपको ज्यादा मिल रहा है, एक लाख का दो लाख मिला पंद्रह साल में, तो आपको यह भी समझने की जरूरत है कि पंद्रह साल में महँगाई का दर कितना बढ़ा, उस हिसाब से आप समझ पाओगे कि दो लाख मेरे को घट के मिला, उल्टा बढ़ बढ़ के मिला या घट के मिला। उसी उसी इसीलिए आपको आज सब कुछ मैं स्क्रीन पर दिखाने वाला हूं। तो मैंने स्क्रीन कर दिया है ऑन, और सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा एफडी रिटर्न रेट। यहां पीपीएफ रिटर्न रेट लिखा हुआ है, पहले एफडी पे चलते हैं। एफडी रिटर्न रेट बैंक बाजार पे आ जाते हैं। सर एफडी रिटर्न रेट यहां पर क्या है, आप देख रहे हो 6.75 स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, सात परसेंट एचडीएफसी बैंक दे रही है, सात परसेंट ये आईसीआईसीआई बैंक दे रही है, 6.75 आईडीबीआई दे रही है। ये वाला एरिया जो है सीनियर सिटीजन के लिए, आप सीनियर सिटीजन तो नहीं हो, साठ साल तो हुए नहीं ना अभी, नहीं है, ठीक है। तो मैक्सिमम जो देख, देख रहे हैं हम सात परसेंट के आसपास, तो चलो मैक्सिमम मान लेते हैं, बहुत बढ़िया बैंक में आपने किया है तो सात परसेंट ठीक है। एक लाख रुपए आया एफडी में डाल दो, दो लाख रुपए आया एफडी में डाल दो। आज के बाद नहीं डालना, आज के बाद नहीं डालोगे आप, क्योंकि पैसा उधर जल रहा है, आपके खून पैसे की कमाई ना जल रही है। दिखाऊंगा अभी थोड़ा आरडी भी सर्च सर्च कर लेते हैं। आरडी वही है जो आपके पापा कहते हैं, अरे पाँच सौ रुपये महीना डाला करो, आरडी खोल लो, एक हजार रुपये महीना का आरडी खोल लो, ये वही आरडी है। वहां भी जल रहा है पैसा, बाबूजी को भी नहीं मालूम है, उनका भी पैसा जला है, उनको लगा कि बढ़ के मिला, बढ़ के नहीं मिला है, बेवकूफ बनाया गया है। जानकारी का अभाव है, गलती किसी की नहीं है, जानकारी का अभाव है। तो आज दे रहा हूं ना जानकारी, ध्यान से समझो ना। आरडी रिटर्न रेट भी जरा देख लेते हैं। लो भैया सेवन पॉइंट टू दो दो परसेंट से लेकर के सात परसेंट, वो सात सेवन पॉइंट टू फाइव तो बहुत ज़्यादा ही लिखा है, नहीं होता, साढ़े छः छः के बीच होता है। चलो इसका भी हम सात मान लेते हैं, आर डी सात, ठीक है। अगला एक और बढ़िया, बहुत बढ़िया इन्वेस्टमेंट मिडिल क्लास का होता है, पीपीएफ।
लो भैया, ये भी 7.1 परसेंट। एक और बहुत बढ़िया इन्वेस्टमेंट है बेटा मिडिल क्लास का। गेस करो गेस करो। एल आई सी बाप रे बाप। देखो, पिछली बार मैंने एक वीडियो बनाया था तो उसमें मैंने यही बात करी थी, तो बहुत सारे एलआईसी के मित्र नाराज़ हुए थे। आपको नहीं पता एलआईसी मरने के बाद भी पैसा देती है। अरे वही ठीक है, मरने के बाद जो पैसा दे रही है वो वाला ऑप्शन ठीक है, लेकिन उस ऑप्शन के लिए मैं टर्म प्लान लूँगा ना, मैं कोई सेविंग प्लान नहीं लूँगा एलआईसी का। सेविंग प्लान लेना मूर्खता है, और आपको एजेंट बेचेंगे सेविंग प्लान ही, टर्म प्लान कभी नहीं बेचेंगे, क्योंकि टर्म प्लान में उनका मार्जिन कम है, उनकी बचत कम है। टर्म प्लान क्या होता है? टर्म प्लान वो होता है कि आप इन्वेस्ट, आप पैसा दे रहे हो एलआईसी को या किसी भी कंपनी को, किसी भी कंपनी से इंश्योरेंस ले रहे हो, लाइफ इंश्योरेंस कहते हैं बेसिकली उसको, वो लाइफ इंश्योरेंस किसी भी कंपनी से ले रहे हो, जो पैसा आप दे रहे हो उस पैसे का रिटर्न आपको तभी मिलेगा जब आप दुनिया में नहीं रहेंगे। आपके जीते जी आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो आप कहेंगे जीते जी कुछ नहीं मिलेगा वो तो बेकार है। बेकार नहीं है, बहुत बढ़िया है वो। पूछो क्यों? क्योंकि जो प्रीमियम आप देते हो ना, इतना सा देते हो सर, एक करोड़ रुपए का रिटर्न लेने के लिए आपको मात्र सात सौ आठ सौ रुपए महीना मिल-, महीना देना होता है। यानी कि साल का अगर देखें तो दस हजार रुपए साल का, दस हजार रुपए साल का दे करके एक करोड़ का डेथ कवर मिलता है आपको उसमें टर्म प्लान में। अब अगर आप किसी टर्म प्लान को छोड़ करके किसी कोई दूसरा प्लान लेते हो ना, लाइफ इंश्योरेंस का हो या एच डी एफ सी का हो, किसी का भी हो, सर एक करोड़ लेने के लिए बहुत मोटा प्रीमियम जाएगा आपका, बहुत मोटा। मैं अगर अंदाजे से बोलूं तो दस हजार रुपये साल का जो उसमें जा रहा है ना, हो सकता है आपका साल का, साल का नहीं तो कम से कम एक आध दो तीन लाख रुपए महीना बना, दो तीन लाख रुपए साल का बना दे वो। मैं लमसम ऐसे हवा में बोल रहा हूं, लेकिन होता है ऐसे, ये बहुत मोटा प्रीमियम। आपको क्या बताया जाता है बेसिकली, सर इतने साल तक इतना पैसा दो और इतना मिलेगा। आप देखते हो अच्छा इतने साल तक इतना और इतना मिलेगा, खुश। लेकिन आपको उस एजेंट ने यह नहीं बताया कि सर कित रेट से मिल रहा है, कितने परसेंटेज का रिटर्न है। आप उस एजेंट से बस ये पूछना कि सर कितने परसेंटेज का रिटर्न है ये बता दो, नहीं बताएगा वो। या तो वो नहीं बता पाएगा या नहीं बताएगा, क्योंकि ये जानते ही आप फिर नहीं करोगे इन्वेस्ट उसमें। देखो मेरी किसी से दुश्मनी वगैरह कुछ नहीं है। एलआईसी पूरे देश का फेवरेट ब्रांड है इंश्योरेंस के लिए, मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड है। जितना ट्रस्ट एलआईसी पर पूरे देश का है दूसरी किसी भी कंपनी पर नहीं, और ये सही भी है। लेकिन मैं बस कह रहा हूं कि इंश्योरेंस ही लेना है तो टर्म प्लान लो ना, सेविंग वाला क्यों लेते हो? वो सेविंग वाले के लेने के चक्कर में आपका बहुत ज्यादा प्रीमियम चला जाता है। आप किस पर्पज से ले रहे हो? सेविंग के लिए अगर ले रहे हो तो मैं ऑप्शन आज बताने वाला हूं, छह परसेंट सात परसेंट नहीं सर, पंद्रह परसेंट, बारह परसेंट, चौदह परसेंट, और वो भी अश्योर्ड।
और वहाँ फिर वहाँ पांच परसेंट छह परसेंट में क्यों जा रहे हो आप? हाँ, अगर डेथ कवर के लिए ले रहे हो तो डेथ कवर के लिए वो प्लान लो ना जो इतना सा प्रीमियम में आपको इतना बड़ा रिस्क कवर मिल रहा है, वो लो ना। लिख देते हैं गूगल में, जरा देख लो, ये स्क्रीन शेयर करके ये भी बता ही देता हूं एलआईसी का क्या है। बैंक बाजार हटा देते, बैंक बाजार पे नहीं होगा शायद। Let's see, 10 year it's best way to stay away from buying LIC policy. नहीं, ऐसा नहीं है, स्टे अवे लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, एलआईसी बढ़िया है, ट्रस्टेड कंपनी है, लेकिन सेविंग वाला नहीं। इतना मिलेगा तो इतना मिलेगा, वो वाला प्लान बिल्कुल नहीं लेना, बिल्कुल नहीं लेना भैया, बिल्कुल नहीं लेना। कहाँ कोई बता ही नहीं रहा है ऊपर ऊपर, अंदर घुसना पड़ेगा क्या? एलआईसी रिटर्न रेट कोई तो बता दो। मैं इसमें कोरा डाल देता हूं। आ गया जी, लो जी हमारा समाधान मिल गया। If you calculate from day you paid first premium, it comes around 4% less than FD, 4% less than FD. FD भी 5.5% लिखा हुआ है। हालांकि 4% बहुत पुरानी पॉलिसीज में होता होगा, अब तो शायद इन्होंने भी बढ़ाया है, साढ़े पाँच परसेंट, छह परसेंट के आसपास इनका भी होता है। लेकिन मैं वही कह रहा हूं कि 6% भी अगर है, 7% भी अगर है, फिर भी आपका पैसा लॉस है सर, फिर भी आपका पैसा जा ही रहा है, वापस कुछ नहीं आने का। क्यों? क्योंकि महंगाई उससे ज्यादा है। अब आप पूछोगे सर महंगाई का दर क्या है, मैं बा-, बात तो वही कर रहा हूं ना, दर पहचानने का क्या है। देखो थोड़ा पेशेंस रखना, 1 करोड़ रुपए कैसे आएगा 100 रुपए से, वो भी बताऊंगा। मैं Mutual Fund नहीं बताने वाला, don't worry, Mutual Fund नहीं बताऊंगा। Mutual Fund में थोड़ा रिस्क है, Mutual Fund में थोड़ा पैसा कम मिलता है। मैं सेफ ऑप्शन बताऊंगा, Mutual Fund से बेहतर ऑप्शन बताऊंगा। रहेगा एसआईपी ही वो, लेकिन Mutual Fund नहीं। अच्छा, एसआईपी जो लोग नहीं जानते हैं वो भी बताऊंगा कि एसआईपी क्या है, don't worry, बने रहो मेरे साथ, बने रहो भैया, बने रहो, बने रहो, ठीक है। यहां तक समझ गए? अब हम जरा आगे बढ़ते हैं। तो दो तीन चीजों तो आप आज के बाद साफ मना कर देना, पैसा इन्वेस्ट करने के लिए, पैसा सेव करने के लिए। एफडी नहीं, आरडी नहीं, एलआईसी या किसी भी कंपनी एचडीएफसी, आईसीआईसीआई की सेविंग ऑप्शन प्लान में नहीं जाना। लाइफ इंश्योरेंस लेना बिल्कुल लेना, लेकिन उसके लिए टर्म लेना, एजेंट को बोल के लेना कि टर्म चाहिए भाई, दूसरा मुझे मत दे। वो कहेगा अरे टर्म में तो कुछ रिटर्न नहीं मिलेगा आपको, मरने के बाद ही मिलेगा। जीते जी भी तो लीजिए रिटर्न, लेकिन उस जीते जी रिटर्न लेने के चक्कर में आपका खाल नोच लिया जाता है। <laughs> तो जीते जी रिटर्न नहीं चाहिए ऐसा बोलना, ठीक है।
जीते रिटर्न चाहिए तो आज जो बता रहा हूं वो करेंगे हम। Now inflation जरा हम समझते हैं। सर इन्फ्लेशन रेट मैंने वर्ल्ड डेटा डॉट इन्फो खोला है, आप ये Website खोल के देख सकते हो। इन्फ्लेशन रेट लिखना गूगल में, यही आ जाएगा आपको। यहां देखो, ये जो पिंक वाले में डिनोट किया है ये यूएसए का है और ग्रीन वाला इंडिया का है। सर ये देखो पिंक वाला कैसा जमीन पे लेटा लेटा इन्फ्लेशन है, मतलब थोड़ा सा इन्फ्लेशन है, महंगाई, इन्फ्लेशन का मतलब महंगाई दर। और ये इंडिया का देखो कैसे बंदर की तरह कूद रहा है ये इन्फ्लेशन, बढ़ ही जा रहा है, बढ़ ही जा रहा है, बढ़ ही जा रहा है। लोग कहते हैं ना भारत में बहुत महंगाई बढ़ रही है, गलत नहीं है, दूसरे देशों में इतना नहीं है जितना भारत में है। आओ दिखाता हूं और कितने परसेंट है वो भी बता रहा हूं, देखो आओ नीचे। सर ये हजार रुपए यहां पे सेलेक्ट किया है मैं 1990 और यहां पे कैलकुलेट किया हुआ। अच्छा जरा ये समझो, अगर 1990 में हजार रुपए डाला होता ना सर, आज उस हजार की औकात और आज 9,204 रुपए की औकात बराबर, 9,004 रुपए की औकात और हजार रुपए की औकात बराबर। 820% सर डिप्रिशिएट हो गया पैसा। देखो डिप्रिशिएट, पैसे की वैल्यू गिर गई 820%। पर एनम कितना गिरा ये देखो, पर एनम 5.13%। अच्छा ये कह रहा है कि 2021 तक का ही है, उसके बाद का डेटा भी अवेलेबल नहीं है। ये तो 2021 तक 5.13 के हिसाब से कैलकुलेट किया है इसने। मैं जरा रियल 2022 का भी आपको दिखा देता हूं, 2023 का तो अभी शायद नहीं होगा, 2022 का भी आपको इन्फ्लेशन रेट इन इंडिया, ये देखो यहां सर्च किया हुआ है भैया 5.72, यानी कि लगभग 6% के हिसाब से महंगाई बढ़ रही है, 6% के हिसाब से। और आपको एफडी दे रहा है 6.5%, 7%, क्या इतना था, मतलब 10 साल बाद आपको जो डबल होके मिल रहा है, 10 साल बाद तो नहीं, 15 साल 16 साल बाद जो डबल होके मिल रहा है वो डबल होके नहीं मिल रहा, पैसा घट के मिल रहा है। और क्लियर करता हूं, देखो और क्लियर करता हूं आपको। मैंने एफडी कैलकुलेटर यहां पे खोल रखा है, एफडी कैलकुलेटर। अब इस एफडी कैलकुलेटर में मैंने कुछ चीजें यहां पे सर्च कर रखी हैं। देखो एफडी में मान लो आपके पास 1 लाख रुपए है और 1 लाख रुपए आपने आज इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। हमने एफडी का 7% मान लिया, मतलब बहुत बढ़िया रिटर्न मिल रहा है किसी बैंक में, उसी जगह आप गए हो, 7% मिल रहा है। और हमने 25 साल का टर्म ले लिया है, 25 साल, ठीक है। 1 लाख रुपए आपने डाल के छोड़ दिया 25 साल तक और 7% आपको रिटर्न मिल रहा है। तो सर आपको मिलता है 5,66,000 के आसपास 25 साल में। अच्छा पेट्रोल वाला भी एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको कि 10 रुपए 1990 में और 2020 में 100 रुपए, यानी कि 10 गुना महंगाई बढ़ गई, 10 गुना।
पैसे की वैल्यू दस गुना घट गई, यानी कि आज का एक लाख उस हिसाब से अगर हम देखें, देखो यहां पे तीस साल का ऑप्शन है नहीं, नहीं तो मैं यहां पर तीस साल लेता और तीस साल में मैं मानता हूं लगभग छह लाख रुपए के आसपास ये बनता, थोड़ा ज्यादा बन जाता, छह लाख रुपए के आसपास। तो जरा समझना सर उस हिसाब से, दस रुपए सौ रुपए बराबर, टेन रुपीज उन्नीस सौ नब्बे का और आज का सौ रुपए इक्वल, दोनों बराबर, यानी कि आज का सौ रुपए में उतना ही सामान आएगा जितना उन्नीस सौ रुपए में दस रुपए में आ जाता था। तो यानी कि एक लाख रुपए आज जो है तीस साल बाद दस लाख रुपए में उतना ही सामान आएगा जितना एक लाख रुपए में आ जा रहा है तीस साल बाद, है ना। यानी कि एक लाख और दस लाख बराबर हो जाएगा तीस साल बाद, बराबर। मतलब हमने अगर कहीं इन्वेस्ट किया है एक लाख तो तीस साल बाद मेरे को अगर दस लाख रुपए मिल रहा है, इसका मतलब हम ये समझें कि मेरा पैसा बढ़ के मिल रहा है, तो हम गधे और बेवकूफ हैं। फिर से बोल रहा हूं, आज हम कहीं अगर एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं और तीस साल बाद मुझे दस लाख रुपए मिल रहा है और हम समझें हमारा को पैसा बढ़ के मिल रहा है, तो हम गधे और बेवकूफ हैं। क्यों? क्योंकि तीस साल बाद भैया इन्फ्लेशन की वजह से एक लाख और दस लाख की वैल्यू बराबर है। यानी कि एक लाख रुपए में आज आप जितना सामान खरीद रहे हो उतना ही सामान खरीदने के लिए आपको दस लाख रुपए पे करना पड़ेगा तीस साल बाद। लेकिन आपको ये एफडी कितना दे रहा है? मात्र छह लाख रुपए। सर पैसा आपको बढ़ के मिला घट के मिला? घट के मिला, घट के मिला, पैसा घट गया, दिख रहा है बढ़ गया लेकिन घट गया, वैल्यू घट गई। <laughs> और करो एफडी, और करो, अब नहीं करोगे ना, अब मत करना, मत करना आप। अच्छा ये जो दस गुना मैं बढ़ा रहा हूं, एक लाख का दस लाख, ये हर चीज में नहीं होगा। जैसे पेट्रोल दस गुना बढ़ गया, चावल दाल आटा थोड़ा आठ, आठ गुना हो सकता है, नौ गुना हो सकता है, कोई सात गुना हो सकता है, लेकिन लमसम तो इसी के घूमेगा ना। ये मत पकड़ लेना तो दस गुना तीस साल मतलब तीस गुना दस साल, सर नौ परसेंट नौ गुना भी हो सकता है, आठ गुना भी हो सकता है, लेकिन घूमेगा उसी के अराउंड। हो सकता है ग्यारह गुना भी हो जाए, हो सकता है बारह गुना भी हो जाए, घूमेगा उसी के अराउंड। ठीक है, तो ये एफडी आपने देखा। अब बढ़िया वाला तरीका बताऊं, आओ बढ़िया वाला तरीका बताता हूं। मतलब एक चीज तो समझ में आ गया, सात परसेंट जहां मिल रहा है अपने को उधर इन्वेस्ट नहीं करना, आठ परसेंट मिल रहा है तो भी मत करना, क्या थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा। बढ़िया इन्वेस्टमेंट माना जाता है, देखो बारह से पंद्रह परसेंट अगर कहीं मिल रहा है तो बढ़िया रिटर्न है, वहीं पैसा अपना डालना जहां आपको बारह से पंद्रह परसेंट मिले।
अच्छा, अभी तक आपने सवाल पूछ लिया होगा, सर एक लाख रुपए अपने पास नहीं है, दो लाख अपने पास नहीं है, पाँच सौ रुपये महीना, एक सौ रुपये महीना वाला बताओ। हाँ बताता हूँ, वो भी बताऊंगा, don't worry, वो भी बताऊंगा। पहले पूरा कॉन्सेप्ट तो समझा दूं आपको, इतना काहे उतावला बोले भैया। आओ S I P, S I P कहते हैं इसको। आप कहोगे एस आई पी तो सुना है आपने, नहीं सुना तो मतलब बता देता हूं। एस आई पी होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, ये उसका फुल फॉर्म होता है। और एस आई पी जैसे आप आर डी जानते होगे, हर महीने कुछ पैसा हम डालते चले जाते हैं, हर महीने हर महीने कुछ पैसा डालते चले जाते हैं और बाद में रिटर्न मिलता है हमारे को, जो अभी मैंने दिखाया आपको। उसी तरीके से एसआईपी भी होता है। फर्क आरडी और एसआईपी में सिर्फ इतना है, मोटा मोटी देहाती लैंग्वेज में समझ लो तो आरडी आपको बहुत लंबे समय के लिए नहीं होता, दस साल पंद्रह साल के लिए होता है। एसआईपी बहुत लंबे समय तक आप कर सकते हो, एक साल के लिए भी कर सकते हो, दस साल के लिए भी, बीस साल के लिए भी, पचास साल के लिए भी, सौ साल के लिए भी एसआईपी कर सकते हो, आपकी मर्जी जितना करना है। सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान हर महीने आपके बैंक से कटता चला जाएगा। और आरडी की बुराई क्या है, बीच में अगर डिसकंटिन्यू करोगे और निकाल लोगे पैसा तो उधर फाइन कटेगा भैया। हाँ तुमने बोला था, बैंक कहेगा तुमने बोला था एक साल तक डालोगे, हाँ आठ ही महीना में तुम बोल रहे हो, हम तो काटेंगे पैसा, ऐसा बोलेगा बैंक वाला। लेकिन सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान एसआईपी में क्या है, कभी भी बंद कर दो, कभी भी किसी महीना, आज इस महीना पैसा नहीं है, इस महीना हम जाएंगे सिनेमा देखने या एसआईपी में नहीं डालेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अगले महीने देना, चलता है। ये अच्छी बात है। अच्छा, एसआईपी आप Mutual Fund में भी कर सकते हो और वहां भी कर सकते हो जहां मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में आपको। Mutual Fund में थोड़ी सी गड़बड़ी है, गड़बड़ी ज्यादा नहीं, मतलब थोड़ी सी गड़बड़ी, क्या डिडक्शन है उसमें, कटता है आपका पैसा, जो आमतौर पे कोई भी Mutual Fund का एजेंट आपको बताएगा नहीं, तो बताने वाला हूं मैं। बहुत सारे लोग नाराज हो जाएंगे इस वीडियो के बाद। <laughs> खैर चलो सच्चाई बताते हैं आपको। हाँ, जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, आ, यहां मैंने क्या दिखाया था आपको कि एक लाख रुपए आपने डाला, पच्चीस साल तक आपने छोड़ा, सात परसेंट के हिसाब से रिटर्न में कितना मिल रहा है आपको, साढ़े पांच लाख रुपए। वही चीज मैं जरा इधर जाकर के देखता हूं कि मेरे को साढ़े पांच था ना, मैं पांच लाख साठ हजार था, पांच लाख साठ हजार, ठीक है, पांच लाख साठ हजार पच्चीस साल के लिए। अच्छा, यहां मैं पंद्रह परसेंट सेलेक्ट कर रहा हूं क्योंकि जिस एसआईपी की बात कर रहा हूं ना, वहां पंद्रह परसेंट मिल जाता है बड़े आराम से। आप कहोगे इसकी क्या गारंटी है, इसकी क्या श्योरिटी है, बताऊंगा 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 क्या दिखाऊंगा इधर, ठीक है। मैं यहां पच्चीस साल ले रहा हूं। अच्छा, आप देखो साढ़े पांच लाख रुपए मुझे चाहिए, पच्चीस साल तक मैं इन्वेस्ट करने को तैयार हूं, कितना पैसा मेरे को मंथली देना पड़ेगा? यहां सवाल ये है, ये दिखा रहा हूं मैं, क्या दिखा रहा हूं? साढ़े पांच लाख रुपए मुझे चाहिए, पच्चीस साल तक मैं इन्वेस्ट करने को तैयार हूं, कितना पैसा मेरे को मंथली देना पड़ेगा? क्योंकि एक बार देने का पैसा नहीं है मेरे पास। मंथली वाला हिसाब बताओ, आओ मंथली कितना देना पड़ेगा? सर मंथली आपको देना पड़ेगा सिर्फ एक सौ इकहत्तर रुपए, सिर्फ एक सौ इकहत्तर रुपए, यानी कि दो आलू पराठा किसी बढ़िया से रेस्टोरेंट से जो आप खाते हो, जितना पैसा देते हो लगभग उतना ही पैसा आपको मैं आपको साढ़े पांच लाख रुपए पच्चीस साल में मिलता है, सिर्फ एक सौ इकहत्तर। कुछ लोग होंगे आप में से कहोगे साढ़े पांच लाख पच्चीस साल में नहीं चाहिए सर, सर एक करोड़ वाला तरीका बताओ, एक करोड़ वाला बताता हूं, एक करोड़ वाला ही बताता हूं, थामा रुको, ये लो एक करोड़ में ले लेता हूं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़। हिंदी मीडियम वाले हैं भैया तभी इकाई दहाई करते हैं। ये लो भैया, आपको चाहिए एक करोड़ में मिलेगा और देना पड़ेगा आपको तीन हजार रुपए मंथली। अगर आप देते हो तो आपको एक करोड़ रुपए पच्चीस साल बाद मिलता है। आप कहोगे सौ रुपए, सौ रुपए बोले थे शुरुआत वीडियो में, सौ रुपए महीना देने पे एक करोड़ मिलेगा, वो कहां से मिलेगा? हाँ, बताता हूं, रुको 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 रुको, पच्चीस साल का कर दो चालीस साल, टेन्योर बढ़ाना पड़ेगा। लो भैया चालीस साल वेट कर लो, एक करोड़ मिलेगा, एक करोड़। और उसके लिए देना कितना है? तीन सौ अट्ठारह रुपए मंथली। सौ रुपए वाला ऑप्शन कहां है? सौ वाला ही बताता हूं, रुको, आओ इधर आते हैं। मिनिमम अमाउंट इज फाइव हंड्रेड। अच्छा अब शायद फाइव हंड्रेड कर दिया है, तो चलो फाइव हंड्रेड ले लेते हैं। मैं पहले आपको दिखाता हूं, पांच सौ रुपए, सब कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। पांच सौ रुपए मैंने ले लिया। अब शायद कुछ रूल वूल चेंज हुआ होगा, इसके बारे में मैं अपडेटेड नहीं हूं कि सौ इन्वेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन मिनिमम पांच सौ तो इन्वेस्ट कर ही सकते हैं, पांच सौ, ठीक है। तो पांच सौ पांच साल के लिए पंद्रह परसेंट रिटर्न के साथ और पांच सौ रुपए महीना मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं। सर मेरे को मिल कितना रहा है? चौवालीस हजार रुपए। हालांकि चौवालीस हजार कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं ये क्यों करा ये दिखाने के लिए। सर ये ग्रे वाला पार्ट देख रहे हो, ये जो ग्रे वाला पार्ट है ये आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है, आपने जो दिया है पैसा, इन्वेस्ट किया है। ये देखो यहां लिखा भी है टोटल इन्वेस्टेड, और ये जो ब्लू वाला है गेन्स मतलब रिटर्न। ये जो ब्लू वाला है ये गेन है, रिटर्न वाला पार्ट। आपको साफ साफ इसमें दिख रहा है कि आपने दिया ज्यादा है, यहां मिला कम है। दिया ज-, इतना है, मिला इतना है, दिया इतना है, मिला इतना है। वो वाला ऑप्शन बताओ कि दिया इतना और मिला इतना। तो सुनो, एसआईपी की बेस्ट पार्ट ये है, एसआईपी का बेस्ट पार्ट ये है कि जितना ड्यूरेशन आप बढ़ाते चले जाते हो ना, आपका देना इतना होता है लेकिन मिलना इतना होता है। शायद इतना कैमरे से बाहर चला गया हाथ मेरा, मैं इसको कर देता हूं सर पांच सौ रुपए को चालीस साल, सर डेढ़ करोड़ बन गया ये, डेढ़ करोड़। इसी पांच सौ रुपए को चालीस साल अगर दिया तो डेढ़ करोड़ बन रहा है। और इसी पांच सौ रुपए को आप पचास साल अगर कर दो सर साढ़े छह करोड़, सिर्फ दस साल बढ़ाया, दस साल में, अ, साढ़े पांच करोड़ बढ़ गया। साढ़े छह, साढ़े, सॉरी, साढ़े छह नहीं है, सिक्स पॉइंट नाइन मतलब सात करोड़, सात करोड़ रुपए आपको मिल रहा है पचास साल अगर आप पांच सौ रुपए महीना देंगे। आप कहोगे सर पचास साल दे भी कितना रहे हो, पांच ही सौ रुपए महीना तो दे रहे हो, पांच सौ रुपए महीना उड़ाते होगे कहीं ना कहीं, पांच सौ रुपए इधर डाल दो, पचास साल में देखो सात करोड़ रुपए तैयार मिलेगा आपको। अब सवाल उठता है कि अच्छा यहां पे एक और चीज देखो, ये देखो भैया, ये आज जो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है ना, ये दिख भी नहीं रहा है आपको, दिख रहा है क्या? दिख भी नहीं रहा है ये ब्लू वाला, लेकिन रिटर्न अमाउंट देख रहे हो कितना। कंपाउंडिंग पे खेलता है एसआईपी, कंपाउंडिंग जादू। किसी ने तो कहा था यह आठवां अजूबा है दुनिया का। कंपाउंडिंग में क्या होता है, नॉर्मली जब आप एफडी करते हो ना, तो आप जो पैसा डालते हो वो पैसा पर ही थोड़ा सा आपको रिटर्न मिलता है, उसी पैसे पर थोड़ा सा रिटर्न मिलता है, उसी पैसे पर थोड़ा सा रिटर्न मिलता है। लेकिन कंपाउंडिंग में यानी कि एसआईपी में जब आप पैसा डालते हो ना, तो आपके पैसे पर जो रिटर्न मिलता है उस रिटर्न के ऊपर भी रिटर्न मिलता है, और उस रिटर्न के भी ऊपर रिटर्न मिलता है, और उस रिटर्न के भी ऊपर रिटर्न, और उस रिटर्न के भी ऊपर रिटर्न, उस रिटर्न के भी ऊपर रिटर्न मिलता है। तो यानी कि आपका पैसा ऐसा अंडा देता है कि वो अंडा फिर और अंडा देता है, फिर वो अंडा फिर और अंडा देता है, फिर वो अंडा फिर और अंडा देता चला जाता है। तो आपका रिटर्न अमाउंट खेलता चला जाता है। आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट तो छोटा होता है, लेकिन आपका रिटर्न अमाउंट खिलाड़ी बन के पैसा बढ़ाता चला जाता है। ये होता है एसआईपी का पावर, ये होता है कंपाउंडिंग का पावर। तो एक और बात यहां पे ऐड कर देता हूं, देखो एफडी आरडी का पर्पस अलग है। एफडी वहां के लिए अच्छा है कि आपको एक साल में दो साल में पैसा चाहिए तो एफडी में डाल दो, तुरंत चाहिए ना, क्योंकि एसआईपी का जादू आपको तुरंत में नहीं मिलेगा। एसआईपी का जादू लंबे समय में मिलेगा, बीस साल, पच्चीस साल, पंद्रह साल, चालीस साल, तब जादू दिखाया ना आपको स्क्रीन पे शेयर करके, तब जादू मिलता है। आपको डर है कि मेरे पास एक लाख रुपए है, मुझे दो साल में कभी भी जरूरत पड़ सकता है, तो एफडी कर दो भैया, थोड़ा सा मिलेगा लेकिन मिल तो जाएगा।
एसआईपी में एक चीज ये है कि एक साल में हो सकता है डाउन हो मार्केट। अच्छा, डाउन मार्केट कैसे हो, डरना मत, बताऊंगा आगे, डरना मत, ठीक है। एसआईपी लंबे समय के लिए क्यों है, ये बार बार मैं क्यों बोल रहा हूं ये भी बताता हूं। अब सवाल आपके पर आते हैं कि आपने जो सर यहां पे 15% बोला है, इसकी क्या श्योरिटी है, इसकी क्या श्योरिटी है। तो पहले तो ये बताता हूं कि ये पैसा एसआईपी कहां जाने वाला है। सर ये पैसा जाने वाला है Index Fund में, Mutual Fund में नहीं जाएगा, Index Fund में जाएगा। Index Fund क्या है? वॉरेन बफे कहते हैं कि अगर किसी को इन्वेस्टमेंट की जानकारी ज्यादा नहीं है ना, और वो maximum return safe and secure way से पाना चाहता है, तो बिंदास Index Fund में पैसा डाल दे। ये वॉरेन बफे कहते हैं। Index Fund क्या है? स्टॉक मार्केट आप सभी जानते होंगे। दरअसल आप किसी भी जगह पर इन्वेस्ट करो, किसी बैंक में, किसी प्रॉपर्टी में, किसी कहीं जगह, जितने भी मोटे खिलाड़ी होते हैं ना पैसे के, वो सब एट the end डालते अपना पैसा स्टॉक मार्केट में ही है। मतलब स्टॉक मार्केट वो समंदर है कि दुनिया में किधर से भी कोई भी नदी आए वो जाके गिरेगी समंदर में। तो पैसा कहीं भी आप डालो, एट the end वो पैसा मिलेगा स्टॉक मार्केट में। लेकिन स्टॉक मार्केट में जो डालने वाले लोग होते हैं वो स्टॉक मार्केट के खिलाड़ी होते हैं, उनको सब दांव पेच पता होता है कि पैसे को बढ़ाया कैसे जाना है। हम मामूली आदमी, हमको पता नहीं कुछ स्टॉक मार्केट का, तो हम डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में नहीं जाएंगे भाई, हमको डर लगता है। जा सकते हैं, सीख के जा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट हम जाएंगे नहीं, हमको डर लगता है, क्योंकि हमने बचपन से सुना है स्टॉक मार्केट सट्टा है, जुआ है, ठीक है भाई हम दूर हैं, हमको नहीं पता। तो हम जाएंगे Index Fund. Index Fund क्या है? स्टॉक मार्केट में टॉप की 50 कंपनी, टाटा, रिलायंस, ऐसी टॉप की 50 कंपनी जो है, अडानी, हाँ, जिन पे पूरा देश ट्रस्ट करता है, जो अगर हिली तो भारत की इकोनॉमी हिल जाएगी, जिसको ऊपर नीचे होने से भारत की इकोनॉमी ऊपर नीचे हो जाती है, वो ऐसी ऐसी टॉप की कंपनियां जिन पर हम ये भरोसा कर सकते हैं वो कंपनियां बंद नहीं हो सकती। अब टाटा बंद हो जाएगी, रिलायंस बंद हो जाएगी, मान सकते हो भैया, पीढ़ियों से चलने वाली कंपनी है। आपके दादाजी ने टाटा को देखा और आपका परपोता टाटा को देखा, वो ऐसी कंपनियां हैं। लेकिन हमारे को टाटा में इन्वेस्ट करना नहीं आता। तो स्टॉक मार्केट में होता है इंडेक्स, जैसे निफ्टी 50 और एक सेंसेक्स, ये दो इंडेक्स हैं। तो इस इंडेक्स में हम पैसा डाल देते हैं। ये इंडेक्स क्या होता है? टॉप की कंपनियों का एक ग्रुप है। जैसे मा-, होता नहीं है कि भैया मोबाइल में आपके ब्राउजर, आप 4 ब्राउजर इंस्टॉल कर रखे हो, गूगल क्रोम भी कर रखे हो, सफारी भी कर रखे हो, ईसी ब्राउजर भी कर रखे हो, वो ब्राउजर भी कर रखे हो, तो चारों ब्राउजर को आपने मोबाइल में एक फोल्डर में डाल दिया।
उसी तरीके से जो टॉप की 50 कंपनियां हैं ना, उसके लिए एक इंडेक्स बना दिया गया निफ्टी 50। टॉप की 30 कंपनियां जो हैं उसके लिए एक इंडेक्स बनाया गया सेंसेक्स। तो हम उसी इंडेक्स में पैसा इन्वेस्ट करेंगे। उस इंडेक्स में पैसा मेरा सेफ क्यों है, सिक्योर क्यों है, जरा ये समझिए, क्योंकि वो पैसा कहां जा रहा है, वो टॉप की कंपनियों में जा रहा है। तो टॉप की कंपनियां अप डाउन होंगी, हर बिजनेस अप डाउन होता है, लेकिन ये बंद नहीं होंगी। एट द एंड वो ऊपर ही जाना। कैसे ऊपर जाना है तो कोई स्क्रीन शेयर करके फिर आपको दिखाता हूं। मेरी स्क्रीन दिख रही है? आई होप नहीं दिख रही, मैं फिर से स्क्रीन शेयर कर लेता हूं। हाँ, तो फिर से मेरी स्क्रीन आपके सामने आ गई। मैं यहां पर लिखता हूं सेंसेक्स। देखो ये सेंसेक्स का ग्रोथ दिखा रहा है। मैंने यहां पर मैक्स ले लिया। मैक्स क्यों लिया ये भी बताता हूं। ये देखो 1991 दिखा रहा है और ये अभी करंट है। 1991 में ये देख रहे हो नौ सौ बिरासी रुपए, लगभग हजार रुपए। 1991 में सेंसेक्स के, सेंसेक्स की वैल्यू थी हजार रुपए के आसपास, और आज देखो कितनी है भैया, बासठ हजार रुपए के आसपास, बासठ, इकसठ, बासठ, उनसठ, ये ऊपर नीचे होता रहता लगभग उन्होंने बासठ के। आपको याद है वीडियो की शुरुआत में मैंने कहा था कि एक हजार रुपए डाल के बासठ गुना बासठ हजार, एक लाख रुपए डाल करके बासठ गुना बासठ लाख, वो मैं इसी की बात कर रहा था। अब देखो जिस आदमी ने 1991 में एक हजार रुपए डाल दिया होगा बस इंडेक्स में, सेंसेक्स में, सिर्फ एक हजार रुपए एक ही बार डाल के छोड़ दिया होगा, मंथली उनसे कुछ नहीं किया होगा। सर आज आपको नहीं लगता कि बासठ हजार रुपए उसके हो गए होंगे तो बासठ गुना, और किसी ने अगर इस पॉइंट पर एक लाख रुपए डाल दिया होगा तो आज उसके बासठ लाख रुपए होंगे। किसी ने एक करोड़ रुपए डाल दिए होंगे तो आज उसके बासठ करोड़ रुपए होंगे। सर दुनिया का कौन सा ऐसा जगह है जो इतना मोटा इन्वेस्टमेंट देगा, आप बताओ। और एक चीज देखो, ये इंडेक्स जा ऊपर ही रहा है अल्टीमेटली, जा तो ऊपर ही रहा है ना भैया। देखो अप डाउन जरूर है, ये देखो नीचे भी आया, इस सॉरी इस पॉइंट पे नीचे भी आया है लेकिन फिर ऊपर गया, इस पॉइंट पे नीचे भी आया फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया फिर ऊपर गया, नीचे ऊपर नीचे ऊपर, यहां देखो ज्यादा नीचे आ गया, नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर करते करते जाना अल्टीमेटली ऊपर ही है। तभी मैंने कहा लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म में नुकसान क्या, मान लो आपने इस जगह पर इन्वेस्ट किया, सॉरी इस जगह पर इन्वेस्ट किया और यहां पर वैल्यू देखो सैंतीस हजार रुपये इधर दिखा रहा है, ये सैंतीस हजार रुपये दिखा रहा है ना, और यहां अगले साल आ गया, यहां तीस हजार रुपये आ गया। अब आप कहोगे अरे मेरा सैंतीस हजार तीस हजार हो गया, पैसा तो घट गया।
तभी मैंने कहा है लंबे समय के लिए है ये। Sir up down up down लगा रहेगा, लेकिन लंबे समय में अगर देखोगे तो लंबे समय में ऊपर ही जाता है, जैसे ये ग्राफ आपको दिखा रहा है, लंबे समय में ऊपर ही जाना है। इसी तरीके से दूसरा इंडेक्स जो अपना निफ्टी है, निफ्टी 50 बोलते हैं उसको, वो भी देख लो, उसका भी क्या परफॉर्मेंस है। निफ्टी, इसका भी मैं मैक्स ले लेता हूं। सर ये 2003 से दिखा रहा है, 2003 से अभी 2000 देख रहे हो, ये भी यहां आया, यहां देखो नीचे चला गया, यहां फिर नीचे, फिर नीचे, अल्टीमेटली बढ़ना तो ऊपर ही है, जाना तो ऊपर ही है इसको। तो हम इंडेक्स में इन्वेस्ट करेंगे। अच्छा, Mutual Fund और Index Fund में क्या डिफरेंस हो गया? अच्छा, कैसे इन्वेस्ट करेंगे Index Fund में ये भी बताऊंगा, don't worry, सब बताऊंगा, सारी, सारा डाउट ही खत्म कर दूंगा इस वीडियो में, करके बताऊंगा, मैं खुद करूंगा, अपने फोन से करूंगा और वो करके दिखाऊंगा आपको कैसे इन्वेस्ट करना है। Mutual Fund और Index Fund में डिफरेंस क्या है? Mutual Fund ना ढाई परसेंट पर एनम चार्ज लेती है अपना, ढाई परसेंट। अच्छा, ढाई परसेंट ये देखने में छोटा लग रहा होगा, होता बहुत बड़ा है। अब मान लो एक करोड़ रुपए मिलने वाला है आपको चालीस साल बाद, तो चालीसवें साल अगर एक करोड़ रुपए मिल रहा है तो सर ढाई परसेंट मतलब ढाई लाख रुपए हो गया। सर उनचालीसवें साल भी कुछ कम होगा, हो सकता है अस्सी लाख पचासी लाख के आसपास, तो उसका ढाई परसेंट लगभग दो लाख रुपए के आसपास। कितना मोटा मोटा पैसा आप दोगे। Index Fund में वो जो चार्ज होता है वो बहुत थोड़ा होता है, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि एक करोड़ जब मिल रहा है तो यानी कि पचास हजार का डिडक्शन है। ठीक है, ये अच्छी बात, अच्छी अच्छी बात होती है। प्लस Mutual Fund में एक और चीज क्या होती है कि Mutual Fund कोई ना कोई कंपनी मैनेज कर रही होती है। वो कंपनी क्या करती है, अपने एक्सपर्ट्स बिठाती है। वो एक्सपर्ट्स मार्केट में स्टॉक्स चुनते हैं, कोई टाटा को उठा लिया, इस कंपनी का उठा लिया, उस कंपनी का उठा लिया, उस कंपनी का उठा लिया, उस कंपनी का उठा लिया। हालांकि एक्सपर्ट हैं वो, अपने हिसाब से कंपनियों को चुन करके वो एक फंड बना देते हैं और आप उसी फंड में पैसा डालते हो। लेकिन जरा सोच के देखो, उस एक्सपर्ट का बनाया हुआ फंड अगर गलत हो गया, चार कंपनी उसने ऐसी चुन ली जो चार कंपनी डूब गई, मैं छोटी मोटी कंपनी ले ली, वो नीचे चली गई, फिर फंड किसका रिस्क पे? आपका। लेकिन Index Fund में ये रिस्क नहीं है, क्योंकि Index Fund है ही टॉप की कंपनी होगा। टॉप की पचास कंपनी निफ्टी, टॉप के तीस कंपनी सेंसेक्स। तो टॉप की कंपनी अगर डूबी तो भैया पूरे भारत की इकोनॉमी डूबी जाएगी, तो वो डूबना डाबने वाला सवाल नहीं होता वहां पर। हाँ, ऊपर नीचे जरूर होगा, लेकिन एट the end जाएगा ऊपर ही। ठीक है, इसीलिए Index Fund बेहतर है Mutual Fund से। तो एसआईपी करना है तो Index Fund में कीजिए, ये मैं रिकमेंड करता हूं। और दुनिया के जितने भी बड़े इन्वेस्टर हैं वो कहते हैं आपको ज्यादा इन्वेस्टमेंट की जानकारी नहीं है और बेस्ट रिटर्न और सेफ एंड सिक्योर पे पाना चाहते हो तो Index Fund में इन्वेस्ट करो। अब आपका सवाल है कि Index Fund में कैसे इन्वेस्ट करें, ठीक है। नाउ मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन अब जरा शेयर करता हूं, जस्ट वन मोमेंट। मेरा मोबाइल स्क्रीन आपको दिख गया, और मैंने ग्रो ओपन कर लिया। अच्छा डायरेक्ट, अच्छा चलो ये मैंने सर्च करके ट्राई किया होगा। तो ग्रो जब आप ओपन करते हो तो होम स्क्रीन कुछ ऐसा आपको दिखता है। अच्छा ग्रो क्या है? ग्रो बेसिकली एक ऐप है। इस ऐप में आप Mutual Fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, Index Fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, आप चाहो तो कोई स्टॉक खरीद बिक्री भी कर सकते हो, ट्रेडिंग वेडिंग सब कर सकते हो इधर। अच्छा ग्रो ही मैंने क्यों लिया, ऐसे बहुत सारे ऐप हैं। ग्रो मुझे पर्सनली थोड़ा पसंद है क्योंकि इसका यूज करना बड़ा ईजी है, ये बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड है, बहुत अच्छा लगता है मुझे, तो इसलिए मैं ग्रो में करके दिखा रहा हूँ। मेरे फ़ोन में ग्रो ही है। और आपको भी ग्रो इंस्टॉल करना है तो Facebook पे अगर देख रहे हो तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में, यूट्यूब पे अगर देख रहे हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, उस लिंक पे क्लिक करके आप ग्रो डाउनलोड कर लेना, ठीक है। फ्री है बिल्कुल, केवाईसी जरूर करना पड़ेगा, अपना केवाईसी कर देना तो दो दिन में इनेबल हो जाएगा, फिर आ, आप सब कुछ कर सकते हो इसमें। इन्वेस्ट कैसे करना है वो भी दिखाता हूं आपको। आपको मेरी स्क्रीन दिख ही रही है, मैं सीधा सर्च में चला गया Index Fund. देखो Index Fund सर्च करते ही इतने सारे Index Fund आ गए, यूटीआई, आईडीएफसी, आईसीआईसीआई, ठीक है। अब एक कंफ्यूजन है कौन से Index Fund में करूं, तो मैं एक सलाह आपको दे देता हूं। मेरा फेवरेट Index Fund है एसबीआई Index Fund. हर बैंक्स अपना अपना Index Fund मैनेज करती है, लेकिन पैसा जाएगा उन्हीं टॉप टॉप की कंपनियों में। एसबीआई निफ्टी Index Fund आ गया, नाम देख लो भैया। अच्छा ये मैंने देखो तीन साल का दिखा रहा है चौदह पॉइंट ट्वेंटी परसेंट एनुअलाइज्ड, एक साल में दिखा रहा है फोर पॉइंट सिक्स फोर। अच्छा फोर पॉइंट सिक्स फोर क्यों बताया ना मैंने, अप डाउन अप डाउन, तो इस, इस साल मार्केट डाउन। अच्छा छह महीने में सेवन पॉइंट एट फाइव, छह महीने में मतलब बढ़ा है, एक साल में गिरा है। एक महीने में जीरो पॉइंट सेवन फाइव, मतलब एक महीने में देख रहे हो कितना अप डाउन अप डाउन हुआ है। मैं ऑल ले लेता हूं मैक्सिमम, तो ऑल में देखो ऊपर बढ़ ही रहा है, इसने बारह परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न दिया है। ये लंबे समय में आप देखोगे बीस साल पच्चीस साल में, तो ये भी आपको लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास तो मिल जाता है स्टॉक मार्केट में Index Fund में, ठीक है। तो SBI Index Fund, index direct plan growth, ये मैं रिकमेंड इसलिए करता हूं कि थोड़ा एसबीआई है, तो एसबीआई नाम सुनते ही भारतीयों के मन में थोड़ा ट्रस्ट हो जाता है, तो उसलिए ज़्यादा कोई खास कारण नहीं है। Index Fund कोई भी ले सकते हो, ठीक ही है, सब अच्छे ही होते हैं, तो जाना सबका Index Fund में ही पैसा है। तो इसमें कैसे किया जाए, यहां पर देखो नीचे आपको दो बटन दिख रहा है, वन टाइम और स्टार्ट एसआईपी। वन टाइम क्या है, एक बार मोटा पैसा आया है, लाख रुपए पांच लाख रुपए, तो वन टाइम डाल करके छोड़ दो। जैसे मैंने बताया ना, एक हजार रुपए अगर सेंसेक्स में डाले होते तो बासठ हजार बन गया होता, एक लाख डाले होते तो बासठ लाख बन गया होता। वैसा वन टाइम आपके पास आज अगर एक लाख रुपए है, एक हजार रुपये पांच जितना भी वन टाइम में आप डाल करके छोड़ सकते हो। फिर देखना बीस साल तीस साल बाद क्या होता है, मार्केट और अच्छा गया तो क्या पता बासठ क्या सौ गुना भी बढ़ सकता है, दो सौ गुना हो सकता है।
स्टार्ट एसआईपी, तो हम मंथली वाले आप अगर हो तो हम स्टार्ट एसआईपी पर जाएंगे। स्टार्ट एसआईपी पर मैंने क्लिक किया। अच्छा, यहां पर आपको अमाउंट डालना है। अच्छा, ये वाला प्रोसेस होगा तब जब आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे आप आज डाउनलोड करोगे ग्रो, तो पहले आपको आधार पैन वगैरह मांगेगा, तो आज डालोगे तो एक दो दिन लेता है, एक दो दिन में केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, तब ये वाला ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो अब यहाँ से आप शुरू कर सकते हो। जैसे मैं सौ ट्राई करता हूँ, सौ का मैंने बहुत दिन से किया नहीं है, सौ। अच्छा, मिनिमम एस I P पाँच सौ, मतलब अब पाँच सौ हो चुका है, कुछ दिन पहले सौ होता था, अब पाँच सौ हो चुका है, तो पाँच सौ आपको मिनिमम करना ही करना है, तो मैं पाँच सौ कर देता हूँ, ठीक है। स्टार्ट एस I P. अब देखो मेरा कोटक बैंक, महिंद्रा बैंक अपने आप इससे कनेक्टेड है फोन पे से, तो मैं फोन पे कर देता हूं। अभी मेरे बैंक से पैसा काट लेगा। डन, मेरा एक एसआईपी हो गया शुरू आपके सामने आपको दिखाने के लिए, देख रहे हो। अच्छा, थोड़ी देर पहले मैंने ट्राई किया था, देखो पाँच सौ का एक और है, order in progress. Order in progress क्यों है? नौ बजे से लेकर तीन बजे तक का टाइम होता है, उसी टाइम पे शुरू होगा। उसके बियॉन्ड अगर आप करते हो ना, जैसे इस वक्त तीन बजे के बियॉन्ड मैं ये शूट कर रहा हूं, तो ये ऑर्डर इन प्रोग्रेस में चला गया। नौ बजते ही, नौ बजते ही ये शुरू हो जाएगा ये। अच्छा, इसको कभी भी आप कैंसिल कर सकते हो, एनी टाइम, कभी भी। और कभी इसका E M I, E M I तो बोलना ठीक नहीं है, इसका मंथली जो पैसा जाता है कभी आपका मिस भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपका मन आया कि नहीं यार आप कैंसिल करते हैं, मुझे कोई पैसे की जरूरत है, तो आप इसको बंद भी कर सकते हो, कोई डिडक्शन वगैरह कुछ नहीं है। अच्छी बात एस I P की ये होती है, आर डी वाई डी में डालोगे तो डिडक्शन होते हैं, ठीक है। तो मैं अब कर देता हूं ये भी स्क्रीन ऑफ। अब मुझसे आपको कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। मैं Facebook पर लाइव आता रहता हूं, यूट्यूब पर भी लाइव आकर के आपके सवालों का मैं जवाब दे सकता हूं। कमेंट बॉक्स में मुझसे सवाल जरूर पूछिए। ग्रो डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है, और I hope मेरी बातों से आपको कुछ, बहुत कुछ आइडिया मिला होगा। आज के बाद कहां इन्वेस्ट करना है, कहां नहीं करना है, ये आपको बात समझ में आई होगी। अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन दबा देना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Thank you very much.